हेलो दोस्तों, दोस्तों विषय आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों की गर्दन जो है वो अटक जाती है। कई बार क्या होता है कि हमारे गलत पोस्चर की वजह से जो है हम रात को जब सो रहे होते हैं या किसी अन्य कारण से जो है गर्दन एक साइड में लॉक हो जाती है। आपने बहुत सारे लोगों के साथ देखा होगा कि गर्दन जो है वो एकदम स्ट्रेट हो जाती है और वो लेफ्ट और राइट दोनों तरफ जो है बिल्कुल भी नहीं मुड़ती। मुड़ते टाइम पे बहुत ज्यादा सीवियर पेन आता है। तो ऐसी कंडीशन में हम उनकी लॉक गर्दन को किस तरीके से खोल सकते हैं, ये आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं Saurabh Upadhyay. आज का वीडियो जो है खास करके उन लोगों के लिए है जिन लोगों को रात को सोते सोते गर्दन लॉक होती है। दोस्तों बहुत सारी वीडियोस आपने देखी होंगी इससे रिलेटेड, लेकिन मैं आज आपको एक ऐसा सिंगल पॉइंट बताने वाला हूं जिस सिंगल पॉइंट के थ्रू जो है आप अपने आप ही बिना किसी की मदद के जो है सेल्फ अपनी गर्दन को मूव करा सकते हैं, सेल्फ आप अपनी गर्दन को फ्री कर सकते हैं। बात करूं अगर मैं शोल्डर के पेन की, शोल्डर पेन यानी जब गर्दन लॉक हो जाती है तो बहुत ज्यादा कंधे में दर्द आता है। हमारा ये जो पार्ट है, हमारे जो कंधे का पार्ट है, ये बहुत ज्यादा स्टिफ हो जाता है। तो इस स्टिफनेस को खत्म करने के लिए, स्टिफनेस के साथ साथ जो है यहाँ जो पेन आता है उस पेन को खत्म करने के लिए हम क्या सिंगल पॉइंट देंगे वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों। तो आइए दोस्तों बिना समय गंवाते हुए देखते हैं कि क्या है वो पॉइंट आखिर।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही बने हुए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले नए वीडियोस की आपको सही समय पर सूचना मिल सके।
दोस्तों अगर मैं पॉइंट की बात करूं कि आखिर वो कौन सा पॉइंट है जिस पॉइंट के थ्रू जो है हम अपनी लॉक गर्दन को खोल सकते हैं, तो इसके लिए हमारे पास एक सिंपल टेक्निक है। वो टेक्निक क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। हमारे गर्दन के जिस तरफ ज्यादा स्टिफनेस हो, मान लीजिए किसी को अगर जो है लेफ्ट साइड बहुत ज्यादा स्टिफनेस है, तो उस स्टिफनेस को खत्म करने के लिए इसके साथ साथ जो गर्दन लॉक हुई है दोनों तरफ, इस लॉक गर्दन को खोलने के लिए हमने किस तरीके से जो है उस पॉइंट को प्रेस करना है जिससे कि हमारी लॉक गर्दन खुल सके, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हमारा ये जो हथेली का पार्ट है, इस पार्ट के ऊपर ध्यान देना है दोस्तों कि ये जो हथेली का पार्ट है हमारा, उसमें भी स्पेसिफिक ये जो अंगूठे के नीचे तक की बोन है, यानी यहां तक की ये जो बोन है, आपको ये लाइनिंग जो दिख रही है इस लाइनिंग के ऊपर ध्यान देना है। इस लाइन का जो रूट है, इस रूट तक जो है आपने पॉइंट प्रेस करना है। और किस तरीके से करना है वो मैं आपको बता देता हूं। आपने करना क्या है, एक पेन की तरह इसको पकड़ना है ऊपर से और इसको आराम से ट्विस्ट करते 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 इसको नीचे तक आना है। यहाँ जिन लोगों की भी गर्दन जो है लॉक रहती है या जिन लोगों को गर्दन में स्टिफनेस रहती है, उन लोगों को इस पार्ट में काफी सीवियर पेन आएगा।
उस पेन को आप जैसे जैसे खत्म करेंगे वैसे वैसे आपकी गर्दन की स्टिफनेस वो खत्म होती जाएगी। दोस्तों ये आपने दोनों हाथों में करना है, क्योंकि स्टिफनेस जो आती है वो एक तरफ ज्यादा एक तरफ कम आती है। मोस्टली होता क्या है कि जिस तरफ ज्यादा स्टिफनेस आई है हमको वो ज्यादा फील होती है कंपैरेटिवली जो इस तरफ कम है उस तरफ की अपेक्षा। तो दोस्तों जिस तरफ ज्यादा है उस तरफ ये पॉइंट्स जो है वो ज्यादा तरीके से प्रेस करने हैं और आप देखेंगे इसके अमेजिंग रिजल्ट्स के गर्दन जो है आपकी वो इतनी जल्दी फ्री होगी। मतलब आप ये लगा लीजिए कि पांच मिनट के अंदर अंदर आप अपनी गर्दन को सेल्फ हील कर सकते हैं। जो लॉक गर्दन है उसका लॉक जो है वो पांच मिनट के अंदर ही खुद ही खोल सकते हैं। और ये आपने केवल एक हाथ में नहीं करना दोस्तों, ये आपने दोनों हाथों में यूज करना है, क्योंकि स्टिफनेस आपके दोनों हाथों में आएगी दोस्तों। तो आपने करना क्या है कि शोल्डर की स्टिफनेस खत्म करने के लिए इन दोनों पॉइंट्स का ध्यान रखना है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ये जो लाइनिंग है हमारी, इस लाइनिंग ये हमारी रूट है, इस रूट से लेकर के और ऊपर तक यानी अंगूठे तक ये जो पूरा पार्ट है, इस पूरे पार्ट को आपने एक्टिव करना है। किस तरीके से करना है, या तो आप इन मसल्स को पकड़ के और आराम से लूज कर सकते हैं। अगर लूज नहीं कर पा रहे हैं इस तरीके से तो आप क्या कर सकते हैं, आराम से एक उंगली के साथ जो है यहाँ क्लॉकवाइज कर करके और इन मसल्स को जो है क्लॉकवाइज कर करके ढीला कर लेंगे। इससे क्या होगा कि आपके जो गर्दन की मसल्स हैं वो एकदम लूज हो जाएंगी और आपकी लॉक जो गर्दन है वो खुल जाएगी।